हाँ जी, कैसे हैं आप लोग? बढ़िया हैं? जय हिंद सभी को, वंदे मातरम। तो साथियों, आप जुड़े हैं गोविंद मालवीय से और है आप लक्ष्य क्लासेस के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर, और हम आप लोगों से काफ़ी समय से आप और हम और साथ में हमारे जीनियस फैकल्टी टीम सारी की सारी आपसे जुड़ी हुई है आरएस बैचेस के लिए, तो आप उन्हें लगातार ज्वाइन कर सकते हैं। और साथ ही साथ क्लासेस की अपडेट्स पाने के लिए आप लक्ष्य क्लासेस के व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम चैनल के साथ में भी ज्वाइन कर सकते हैं क्यूआर कोड का इस्तेमाल करके। और यदि न कर पाएँ तो नीचे वीडियो के नीचे पिन में जो कमेंट लिंक दे रखा है वहां से भी आप जुड़ सकते हैं, ताकि आपको क्लासेस की अपडेट्स और यहाँ पर पढ़ाए गए पीडीएफ नोट्स और भी स्टडी मटेरियल्स और इसके अलावा बैचेस के अपडेट्स वगैरह सारी जानकारी मिल जाएगी। ये एक बार एक्सप्लेन करो ना दिव्या जी, ये निवण प्रमाण क्या हो, प्रणाम क्या होता है, ये मैं अभी तक समझ नहीं पाया। निवण प्रणाम क्या दंडवत प्रणाम तो नहीं होता है? ठीक है साहब, चलो आगे बढ़ते हैं। राजस्थान के इंटीग्रेशन, rajasthan ka Ekikaran की बात करनी है हमको आज के इस सेशन में। नया टॉपिक है हमारा जो आप ही के द्वारा निर्धारित किया गया था, rajasthan ka Ekikaran, इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान। कैसे कैसे कब कब कैसे किस प्रकार से ये इंटीग्रेशन हुआ उसकी हम बारी बारी से चर्चा करेंगे। हालांकि जाते जाते हमने कुछ चर्चाएं आपके समक्ष छोड़ी थी और वो चर्चाएं जो थी और राजस्थान का प्रोफाइल मैंने आपको समझाया था कि राजस्थान क्या था, किस किस प्रारूप में था और कैसे कैसे था, ये सारी चीजें मैंने आपको समझाई थी। लेकिन आज इंटीग्रेशन ऑफ राजस्थान, rajasthan ka Ekikaran में हम कुछ नया मोड़ देखना चाहते हैं। देखिए, राजस्थान तो आपने लगभग ने सबने मैप तो देख ही रखा होगा। ये जो वर्तमान में जिस स्वरूप में है हमारा राजस्थान, वह कैसे और कब अस्तित्व में आया और क्या परिस्थितियां उस जमाने में रही, ये सारी चर्चाएं हम इस सेशन में आपके समक्ष रखने वाले हैं। राजस्थान जिस रूप में आपको दिख रहा है उस रूप में राजस्थान को लाने के पीछे बहुत बड़ा योगदान सरदार वल्लभ भाई पटेल, राम मनोहर लोहिया और भी लोगों का योगदान रहा है। तो हम एक एक करके ये सारी चीजें देखते हैं। देखिए साथियों, एक बात तो तय है कि आपने सुना होगा कि भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का शासन था, ब्रिटिश एम्पायर था।
ब्रिटिश एम्पायर का मतलब यहां पर मेरा यह है, ब्रिटिश एम्पायर का मतलब यह नहीं है कि अंग्रेजों का शासन था जो हम अक्सर कहते हैं। ब्रिटेन का मतलब है जिसमें इंग्लैंड भी आता है, स्कॉटलैंड भी आता है, वेल्स भी आता है और नॉर्दर्न आयरलैंड भी आता है। ये चार कंट्री मिला के कहलाता है यूनाइटेड किंगडम, यूके। आपने अक्सर देखा होगा कि ब्रिटेन का जो नेशनल फ्लैग है, सॉरी इंग्लैंड का जो नेशनल फ्लैग है वो रेड कलर का प्लस है। वैसे स्कॉटलैंड का देखा जाए तो उसमें आपने नोटिस किया हो तो ब्लू कलर का जो है इस तरह बाउंड्रीज है और व्हाइट कलर का बीच में क्रॉस है, नोटिस किया हो तो आपने इस प्रकार से, ठीक है, ये इस प्रकार से ये स्कॉटलैंड का फ्लैग है। आपने अगर आयरलैंड का फ्लैग देखा होगा तो रेड कलर का क्रॉस है, और वेल्स का फ्लैग देखा होगा तो इसमें रेड कलर की जो है व्हाइट कलर की बाउंड्रीज है इस प्रकार से। और आयरलैंड का फ्लैग देखा होगा तो उसमें इस प्रकार का रेड कलर का क्रॉस है। अब इन सारे नेशनल फ्लैग्स को जब मिक्स करते हैं तो इस प्रकार का नेशनल फ्लैग बनता है, और इसी नेशनल फ्लैग को हम कहते हैं यूनियन जैक, यूनियन जैक। और इसी यूनियन जैक को हम यूके का फ्लैग कहते हैं, नेशनल फ्लैग हम इसको मानते हैं कि ये यूनाइटेड किंगडम है। तो इन चारों कंट्रीज को मिलाकर हम ब्रिटिशर्स कहते हैं। तो इन चारों कंट्रीज ने हिंदुस्तान पर शासन किया है, न कि अकेले इंग्लैंड ने। ओके, अब बात करते हैं कि इस शासन के दौरान एकीकरण की बातें कैसे, किस प्रकार से स्टार्ट हुई। जैसा कि आप जानते हो और मैं पिछली क्लास में बता ही चुका हूं कि भारत में ब्रिटिश जो शासन था वह दो पार्ट में डिवाइड था। एक को हम ब्रिटिश प्रोविंस कहते थे, ब्रिटिश प्रांत, और दूसरे को हम कहते थे प्रिंसली स्टेट्स यानी देसी रियासतें। ब्रिटिश प्रोविंस यानी ब्रिटिश प्रांत जिसे हम ब्रिटिश इंडिया कहते थे, यह सीधा ब्रिटिश साम्राज्य के नियंत्रण में था। और जो रियासतें थी वो रियासतें जैसे मारवाड़, मेवाड़, आमेर, ये अलग रियासतें थी। तो जब हिंदुस्तान छोड़ के ये ब्रिटिशर्स गए ठीक है, जब ये हिंदुस्तान छोड़कर गए तो किसे आजाद करके गए? प्रैक्टिकली समझो इसको, किसको आजाद करके गए? ये आजाद करके गए ब्रिटिश प्रांत को और प्रिंसली स्टेट्स यानी ब्रिटिश रियासतों को। आप कल्पना करो कि उस जमाने में हिंदुस्तान में 565 प्रिंसली स्टेट्स थी, ब्रिटिश रियासतें थी। मतलब क्या था कि ये किसको आजाद करके गए? 565 इंग्लिश रियासतों को आजाद करके गए। हिंदी मीडियम की ही क्लास है, लेकिन हम थोड़ा सा ब्रिटिशर्स का इतिहास पढ़ेंगे तो थोड़ा तो इंग्लिश तो बीच में आएगा भाई, थोड़ा तो इंग्लिश हमको समझना पड़ेगा। जैसे कि हिंदी मीडियम वाला भी थोड़ा थोड़ा इंग्लिश पढ़ता है और थोड़ा थोड़ा इंग्लिश वाला भी हिंदी मीडियम को पढ़ता है, पढ़ना पड़ता है थोड़ा तो। हिंदुस्तान में रहना है तो थोड़ा थोड़ा तो इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा ना, या थोड़ा थोड़ा तो आपको पढ़ना पड़ेगा हिंदी। तो मैं ये कह रहा हूं कि भारत में उस जमाने में 565 देसी रियासतें थी, यानी इन्होंने किसको आजाद किया? 565 रियासतों को आजाद किया। आप कल्पना करो कि अगर सरदार वल्लभ भाई पटेल ना होते तो आप कल्पना करो कि इस देश का क्या हाल होता। भाई साहब, इस देश में 565 देश होते हैं और आप कौन से देश के निवासी होते यह भी आपको मालूम नहीं होता। ठीक है, इस क्लास में यदि कुछ कोई मुझे बीकानेर से या मारवाड़ से या डूंगरपुर बांसवाड़ा से सुन रहा है तो दिमाग के तार खोल के सुने। अगर सरदार वल्लभ भाई पटेल, राम मनोहर लोहिया जैसे व्यक्ति ना होते तो आज मारवाड़, बीकानेर और इसके अलावा बांसवाड़ा और डूंगरपुर वाले पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगा रहे होते। हकीकत है ये। और पता नहीं आप कौन से देश के निवासी होते, आप शायद इस बात को अंदाजा नहीं लगा सकते थे। इसलिए थोड़ा सा मेरा मैटर हैवी है, इसलिए ध्यान से सुनना, समझना, एक एक चीज में तार खोल के बारीकी से आपको समझाने का प्रयास करूंगा। एक चीज यहां पर क्लियर है कि जब भारत में 565 देसी रियासतें थी और 565 देसी रियासतों में सबसे बड़ी रियासत तो जो थी वह थी हैदराबाद भारत में, और सबसे छोटी रियासत थी बिलबारी।
भारत के दृष्टिकोण से। और राजस्थान में सबसे बड़ी रियासत मैंने आपको लास्ट क्लास में बताई ही दी थी, और वो थी मारवाड़, जो कि जोधपुर भी कहलाती है, जो क्षेत्रफल के आधार पर थी और जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ी रियासत तो जो थी वह थी जयपुर, ठीक है। और साथ में सबसे छोटी रियासत जो थी वह जो हमारी थी वह कौन सी थी? शाहपुरा। साथियों, एक बात आपने अक्सर सुनी होगी कि अक्सर सुनते आए हैं कि अंग्रेज चले गए पर टुकड़े करवा के गए। भाई साहब, ब्रिटिशर्स चले गए, टुकड़े करवा के गए, इसका मतलब यह नहीं था कि पाकिस्तान बना के गए। अरे पाकिस्तान तो बनना ही था, पाकिस्तान बने बिना तो देश में शांति हो नहीं सकती थी। क्योंकि मैं आपको थोड़ा सा इन चीजों को भी समझना आवश्यक है। देखिए, उस जमाने में भारत में दो पॉलिटिकल पार्टीज थी, यूं मान के चलिए। एक थी कांग्रेस, कांग्रेस और दूसरी थी मुस्लिम लीग। और उस समय कांग्रेस के शीर्ष नेता थे मोहनदास करमचंद गांधी, मिस्टर गांधी, महात्मा गांधी, और दूसरे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। और मुस्लिम लीग के उस समय शीर्ष नेता थे जिनका नाम था मोहम्मद अली जिन्ना, और Pakistani first prime minister Chaudhry Liaquat Ali Khan. He is the first Pakistani prime minister. ठीक है, देखिए पाकिस्तान तो बनना ही था, क्योंकि Punjab, Assam, Kashmir, Sindh and Balochistan, it's called Pakistan, इसी थ्योरी पे बना था। दरअसल मोहम्मद अली जिन्ना सोच रहा था कि जो स्वतंत्र भारत में गांधी और नेहरू की स्थिति है, वो स्वतंत्र पाकिस्तान में, वह स्वतंत्र देश में वह मेरी होनी चाहिए, भले उसके लिए लाशों के ढेर बिछ जाएं, जिन्ना को कोई फर्क नहीं पड़ता। और मैं आपको यहां क्लियर कर दूं कि मुस्लिम लीग उस समय, मुस्लिम लीग जो थी वह एक चीज चाहती थी, वह एक अलग से मुल्क चाहती थी मुसलमानों के लिए। और यह मुस्लिम लीग का उस समय शीर्ष नेता कौन था? मोहम्मद अली जिन्ना। और जिन्ना चाहता था एक अलग से मुल्क बनाना, क्योंकि वो ये सोचता था कि जो गांधी और नेहरू की स्थिति है वो स्वतंत्र देश में, स्वतंत्र मुल्क में मेरी होनी चाहिए। तो मैं आपको यहां पर यही बताने की चेष्टा कर रहा हूं कि मैं आपको यही बताने की चेष्टा कर रहा हूं कि यहां पर जो मुस्लिम लीग ने एजेंडा अपनाया था, देखो इसको सीआर फॉर्मूला कहते हैं। एक कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का एक स्टूडेंट था जिसका नाम था चौधरी रहमत अली। सीआर का मतलब होता है चौधरी रहमत अली, जो कि कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी का एक स्टूडेंट था, बलूचिस्तान प्रदेश का था। उसने सबसे पहले यह सपना देखा था पाकिस्तान का। और मैं आपको यह भी बता दूं कि उस समय भारत का जो वॉयसरॉय था जिसका नाम था लॉर्ड वेवेल, उस वेवेल ने साफ कहा शब्दों में कह दिया था कि कश्मीर जो है वह पाकिस्तान को किसी भी हालत में नहीं मिलेगा, क्योंकि आप भी जानते हो कि सारी उत्तर भारत की नदियां हैं वो कहां से निकल के जाती हैं, कश्मीर से। और अगर कश्मीर के पाकिस्तान को दे दिया जाए तो आपको भी पता है अच्छी तरह से कि कश्मीर देने की वजह से वो उत्तर भारत का पानी सारा रोक कर वह उत्तर भारत को प्यासा मार सकता था। इसलिए मोहम्मद अली जिन्ना ने शिमला समझौते में कश्मीर देने से साफ इनकार कर दिया था। तो उस समय मोहम्मद अली जिन्ना, सॉरी वेवेल ने कश्मीर देने से मना कर दिया था। तो मोहम्मद अली जिन्ना ने खुले शब्दों में सूखी नंगी चेतावनी दी थी वेवेल को कि जहां तक ऐसा दीमक से सना हुआ, कीड़े लगा हुआ पाकिस्तान मुझे नहीं चाहिए जिसका अंग प्रत्यंग ना हो, जहां तक कश्मीर का सवाल है मैं लेना जानता हूं। मतलब जिन्ना क्या कहना चाह रहा था कि उसके लिए भली लाशों के ढेर बिछ जाए, जिन्ना को कोई फर्क नहीं पड़ता। तो भाई साहब मोहम्मद अली जिन्ना, एक बात तो तय है, मैं आपको ये सारी प्रोफाइल इसलिए भी समझा रहा हूं क्योंकि एकीकरण को समझना है तो कहीं ना कहीं ये सारे उस समय हिंदुस्तान की परिस्थितियों को भी समझना पड़ेगा आपको। तो मैं आपको यहां पर बताना चाहूंगा, देखो जब 1947 भारत शासन अधिनियम बना, भारत शासन अधिनियम 1947, उस भारत शासन अधिनियम में दो डोमिनिक स्टेट बनाने की बात की थी। दो डोमिनिक स्टेट्स मतलब दो स्वतंत्र गणराज्य बनाने की बात की गई थी, एक इंडिया दूसरा पाकिस्तान। और उस स्वत भारत शासन अधिनियम, ये भारत शासन अधिनियम 1947 जिसे भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम भी कहते हैं, ये ब्रिटेन की संसद में करीब 4 जुलाई 1947 को रखा गया था और 18 जुलाई 1947 को यह पारित हुआ।
ठीक है, इसके आर्टिकल, इसके अनुच्छेद, इसके अनुच्छेद 8 और अनुच्छेद 8 तो आपको अच्छी तरह से पता होगा, और 8 के बाद में 9 और अनुच्छेद 9 सी, इसमें पता है क्या लिखा हुआ था? इसमें लिखा हुआ था कि जो रियासतें, जी हां, जो प्रिंसली स्टेट जो मैंने अभी अभी बताई है आपको, जो रियासतें ब्रिटिश साम्राज्य के अधीन हैं वो आज से आजाद है हमारी तरफ से। वो चाहे तो पाकिस्तान में मिले, वो चाहे तो हिंदुस्तान में मिले, और वो चाहे तो एक अलग से देश भी बना सकती हैं, और भारत सरकार और पाकिस्तान सरकार उनके ऊपर कोई भी तरह का दबाव नहीं बना सकती। ठीक है, अब आप जरा सोच के देखो कि ऐसा कौन सा राजा होगा, 565 रियासतें थी उस समय भारत में, ऐसा कौन सा राजा होगा जो भारत या पाकिस्तान में मिलकर अपना अस्तित्व खोना चाहेगा? आज आपको मैं कह दूं कि आप अपनी प्रॉपर्टी सरकार के नाम कर लो, आप करोगे? तो कोई भी राजा भारत या पाकिस्तान में मिलना नहीं चाहेगा, वो तो अलग से देश ही बनाना चाहेगा। मतलब वो एक औरतों के बीच में झगड़ा होता ना, मैं आपको किताबी लैंग्वेज से हटके थोड़ा सा साधारण लैंग्वेज में समझाऊं। औरतों का झगड़ा होता ना, तो औरतें झगड़ा करने के बाद में जब बिखरती है ना, तो वो ऐसे करके जाती है, मरो, वैसे करके गए थे अंग्रेज। इन 565 रियासतों को यूं छोड़ के गए थे कि लो, और उधर पाकिस्तान को भी बोला, इंडिया को भी बोला कि इन रियासतों को चाहे तो अपने देश में मिला लो या अलग से देश बनाए। तो ये तो चीना जपटी वाली बात हो गई। दोनों देश जो है वह उन रियासतों को साम दाम दंड भेद अपनी तरफ मिलाना चाहेंगे। अब मैं आपको याद दिलाऊं, देखिए जब कश्मीर देने से मना किया मोहम्मद अली जिन्ना को लॉर्ड वेवेल ने, तब मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा कि ऐसे दीमक से सड़ा हुआ जिसके अंग प्रत्यंग ना हो ऐसा पाकिस्तान मुझे नहीं चाहिए, और जहां तक कश्मीर का सवाल है मैं लेना जानता हूं। यानी जिन्ना सीधे सीधे दंगों की धमकी दे रहा था और मोहम्मद अली जिन्ना के कुछ कबायली गुंडे घुस गए कश्मीर घाटी में। आपने सुना होगा ना वो फिल्म 1991 के कश्मीर दंगों की, कश्मीर फाइल्स। ये कश्मीर फाइल्स 91-92 के दंगों वाली तो बहुत कम है, 10% भी नहीं है। आपको शायद नहीं पता कि 1946 में कश्मीर में क्या हुआ था। 1946 में कश्मीरी हिंदू पंडितों को, जो दुनिया के सबसे धनिक लोग थे, या तो तेल के कुएं लगाने वाले वो यहूदी शेख साहब, या कश्मीरी हिंदू पंडित जो केसर के बागान लगाते थे, सेबों की खेती करते थे, हत्या, लूटपाट, बलात्कार सब कुछ जायज था। मार काट कर उनको सड़कों पे फेंका जा रहा था। कश्मीर घाटी में लगभग 4600 से भी अधिक कश्मीरी पंडितों की औरतों के साथ बलात्कार हुए। आज दिल्ली की सड़कों पर कटोरा लेकर भीख मांगते हुए नजर आते हैं ये कश्मीरी हिंदू पंडित। अब आप सोचो कि कश्मीर में यदि दंगे हुए हैं तो उन दंगों का असर दूसरे इलाकों में होगा या नहीं होगा। तो उन दंगों का असर पंजाब में हुआ, बंगाल में हुआ। 1946 में बंगाल और पंजाब में भी भयंकर हिंदू मुस्लिम दंगे हुए। आपने गदर एक प्रेम कथा देखी होगी। लाशों की ट्रेनें भर भर के हमेशा हिंदुस्तान से पाकिस्तान जाती थी और पाकिस्तान से हिंदुस्तान आती थी। लोगों को मार के काट के फेंक दिया ऐसे जाता था कि जैसे इंसान नहीं हो वो जानवर हो। रेल की पटरियों पर उनकी लाशें ऐसी, मतलब कुत्ते और बिल्ली नोच नोच के खाते थे। ये हालात थे। अच्छा, एक बात मुझे और यहां समझनी है, पंजाब में दंगे हुए और पंजाब का उस समय मतलब क्या था? पंजाब का मतलब था हरियाणा, पंजाब, ठीक है, और वर्तमान हिमाचल प्रदेश। और वो दंगे अपने अलवर, कर, भरतपुर, करौली और धौलपुर में भी हुए। अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर, क्योंकि ये पंजाब से सटा हुआ इलाका था। एक बात बताओ, ब्रिटिश सरकार ये कह के गई है अनुच्छेद 8, 9 और 9 सी में कि जो रियासतें हमारे अधीन है वो आज से आजाद है, वो चाहे पाकिस्तान में मिले वो चाहे हिंदुस्तान में मिले।
तो ये चारों रियासतें क्या करना चाहेगी? एक अलग से देश बनाना चाहेगी, है ना। लेकिन जब अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर में जब दंगे भड़के तो उस समय भारतीय देसी रियासती विभाग, थोड़ा सा भारतीय देसी रियासती विभाग के बारे में भी आपको बता दूं। देखिए, भारतीय देसी रियासती विभाग, उसके अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, सरदार पटेल, और उसके उपाध्यक्ष थे जिनका नाम था हरिभाऊ, सॉरी उपाध्यक्ष थे राम मनोहर लोहिया। इनके नाम का दिल्ली में बहुत बड़ा हॉस्पिटल है। और इसके सचिव थे वीपी मेनन। सवाल यहां से पूछे जाते हैं। और राजस्थान देसी रियासती विभाग के, राजस्थान देसी रियासती विभाग के अध्यक्ष थे मोहम्मद फजल अली। कुछ छात्र मुझे क्लास में कह रहे हैं कि सर आप तो गदर एक प्रेम कथा जैसे जोश और बहुत भयंकर तरीके से पढ़ा रहे हो, ठीक है। तो मेरे भाई, इतिहास को कैसे पढ़ाना चाहिए? ऐसे पढ़ाऊं? ऐसे पढ़ना चाहिए हमको इतिहास को कि हिंदू मुस्लिम दंगे हुए और तलवारें चली। अरे तलवारें चली है या फूल चले हैं? तलवारें चली ना, ऐसे ही बोलना पड़ेगा, एक्सप्रेशन अकॉर्डिंग टू टॉपिक। यही तो इतिहास का असली स्वैग है। मोहम्मद फजल अली भारतीय राजस्थान देसी रियासती विभाग के अध्यक्ष थे, ठीक है। और भारतीय देसी रियासती विभाग के अध्यक्ष थे सरदार वल्लभ भाई पटेल और उपाध्यक्ष थे राम मनोहर लोहिया और सचिव थे वीपी मेनन। अब देखो, जब कुछ कुछ लोग कहते हैं ना कि नेहरू जी देश के पहले प्रधानमंत्री होते, उसकी बजाय सरदार पटेल होते तो कितना अच्छा रहता। ठीक बात है, खुश रहो, अच्छी बात है। एक बात बताओ, अगर नेहरू जी देश के पहले प्रधानमंत्री होते, नहीं होकर पटेल साहब होते, अच्छी बात है, होते, बन भी सकते थे, तो क्या मतलब आप क्या चाहते हो, नेहरू जी देश को एक करते? जिन परिस्थितियों में देश चल रहा है, उस परिस्थितियों में नेहरू जी देश को एक करते और नेहरू जी का किया हुआ देश कैसा होता आप उसकी कल्पना कर लो भाइयों। पूरे हिंदुस्तान में 564 रियासतों को सरदार पटेल ने हिंदुस्तान में मिलाया था। नेहरू जी ने सिर्फ एक रियासत मिलाई थी, कश्मीर, और कितनी फूटरी मिलाई है आप खुद देख रहे हो। तो जो हुआ ना अच्छा हुआ, पटेल साहब थे तब जाके ये 565 रियासतों में से वर्तमान हिंदुस्तान अपने अस्तित्व में आया है। नहीं तो आप सोचो हिंदुस्तान के कितने देश होते, 565। राजस्थान के कितने देश होते, 19 प्लस 3। समझ गए ना? जितना हिंदुस्तान को आजाद होने में पसीना नहीं बहाना पड़ा ना, उससे भी कई ज्यादा संघर्ष हिंदुस्तान को एक करना था। इसलिए स्टैच्यू ऑफ यूनिटी बनी है, इसलिए उन्हें कहा जाता है आयरन मैन, लोह पुरुष, सरदार वल्लभ भाई पटेल। समझ गए? सुनो अब ध्यान से, देखो मेरी बात, बात मानो। जब कश्मीर में दंगे हुए तो उस कश्मीर के दंगों की लपटें अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर में भी हुई। और मैं आपको एक चीज और बता दूं, लगे हाथों एक और मामला बना था उसी समय, और वो मामला ये बना था कि महात्मा गांधी की हत्या हो गई थी। आपने सुना होगा ना, महात्मा गांधी को किसने मारा? नाथूराम गोडसे। वैसे वास्तव में इसका नाम नाथूराम नहीं है, एक्चुअल में क्या है, ये महाराष्ट्रियन था, ब्राह्मण था, महाराष्ट्रियन ब्राह्मण था। इसके घर में कोई लड़का नहीं हो रहा था, सारी लड़कियां हो रही थी, है ना, सारी लड़कियां थी। तो किसी पंडित ने कहा कि आपके लड़का ठहर ही नहीं सकता, तो इसको भी लड़की की तरह पाला था, नाक में नथ पहनाई गई थी, इसलिए नत्थू राम कहलाया। ठीक है, दरअसल हुआ यह था कि महाराष्ट्र में उस जमाने में आपने सुना होगा नागपुर, नागपुर में विश्व हिंदू महासभा का कार्यालय था। उसको उस जमाने में विश्व हिंदू परिषद कहा जाता था, आजकल वीएचपी, सॉरी उस जमाने में हिंदू महासभा कहा जाता था, आजकल वीएचपी विश्व हिंदू परिषद कहा जाता है। ठीक है, और उस समय विश्व हिंदू परिषद के एक कार्यकर्ता थे जिनका नाम था परचूरे वाघमारे। परचूरे वाघमारे।
एक का नाम था नारायण तोड़चे, नारायण तोड़चे, एक का नाम था गणेश गोडसे, गणेश गोडसे। इन सब ने प्लान बनाया था बापू को टपकाने का। क्यों? कारण समझना। जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ, और इसका राजस्थान से क्या कनेक्शन है वो भी समझना। जब भारत और पाकिस्तान का विभाजन हुआ तो विभाजन से पहले तो पाकिस्तान भी भारत ही था ना, वहां का लाहौर, वहां का कराची हिंदुस्तान ही था। अब रातों रात आपको मैं ये कह दूं या आपको सरकार ये कह दे कि ये अलग से देश बना है, आप यहां का इलाका खाली करके किसी और देश में बस जाओ, क्या संभव है? देखो, भारत एक सेक्युलर मुल्क बनने वाला था, यहां सभी धर्मों के लोग रह सकते थे, लेकिन पाकिस्तान इस्लाम की बुनियाद पर बन रहा था, वो इस्लामिक कंट्री बन रहा था। तो पाकिस्तान में जो हिंदू रहते थे उन्हें रातों रात कह दिया गया कि तुम ये देश छोड़ के चले जाओ, तुम्हारा हिंदुस्तान अलग है, ये पाकिस्तान है। तो वो लाखों शरणार्थी बेचारे कहां जाएंगे? जब पाकिस्तान से लाखों शरणार्थी हिंदुस्तान आ रहे थे, तब यही विश्व हिंदू परिषद कैंप लगाकर उनकी सेवा कर रही थी। पाकिस्तान में किसी भी मंदिर को नहीं बख्शा गया, भारत में किसी ने भी मस्जिद को हाथ तक नहीं लगाया। जब बंटवारा हुआ था तो पाकिस्तान को पैंसठ करोड़ देने की बात की गई थी, पैंसठ करोड़। आपने एक गदर एक प्रेम कथा में वो सन्नी भाई का डायलॉग सुना होगा ना, पाकिस्तान जाकर, कि पैंसठ करोड़ दिए थे तब जाके तरपाल आई थी और गोलीबारी की बात कर रहे हैं आप लोग। जब भारत सरकार, नेहरू जी, सरदार पटेल जब पैंसठ करोड़ देने को तैयार नहीं थे पाकिस्तान को, क्योंकि उन्हें पता था कि पाकिस्तान का मोहम्मद अली जिन्ना इसको आतंकवाद में लगाएगा, जो कश्मीर में दंगे हुए और दंगे भड़केंगे, इसलिए भारत सरकार जो है पाकिस्तान को पैंसठ करोड़ देने को तैयार नहीं थी। तब बापू ने अनशन किया, भूख हड़ताल की कि पैंसठ करोड़ दिए जाए पाकिस्तान को, तो भी पैंतालीस करोड़ दिए गए। बीस करोड़ आज भी पाकिस्तान मांगता है हिंदुस्तान से, और हमेशा इंटरनेशनल मंच पर इस बात को भी उठाता है।
ठीक है, आगे और सुनो। हिंदुस्तान में किसी ने मस्जिद को हाथ तक नहीं लगाया और लाखों शरणार्थी जब हिंदुस्तान आते थे तो यहां दिल्ली में उनका कोई घर बार था क्या? नहीं था। वो बेचारे मस्जिदों में ठहरते थे। तो बापू ने अनशन किया कि उनको मस्जिदों से बाहर निकालो। अब ऐसी कंडीशन में कोई भी हिंदुस्तानी यह समझ बैठेगा कि पाकिस्तान परस्त है बापू। तो यह गलतफहमी हुई थी और इसी कारण से नथुराम गोडसे, परचूरे वाघमारे, नारायण तोड़चे और गणेश गोडसे ने बापू को घेर लिया और परचूरे वाघमारे पीछे खड़े थे और नाथूराम गोडसे आगे खड़े थे। दोनों ने फायरिंग की और बापू को पीछे से तीन गोलियां लगी और आगे से एक गोली लगी। तो वास्तव में बापू को मारने वाले अक्स, जो असल में जो व्यक्ति हैं वो परचूरे वाघमारे हैं। नाथूराम गोडसे पकड़े गए। और जहां से इन्होंने जो बापू को मारा था तो इनका जो कनेक्शन था ना वो अलवर रियासत से था। और अलवर के उस समय महाराजा थे तेज सिंह, और तेज सिंह के प्रधानमंत्री थे पीएम, जिनका नाम था एमडी खरे, अलवर के प्रधानमंत्री। और ये अलवर के प्रधानमंत्री एमडी खरे जो थे, ठीक है, ये खरे साहब जो थे इनका भी कनेक्शन वीएचपी से था। तो अलवर रियासत पर यह सीधा सीधा आरोप आ गया कि बापू की हत्या में उनका हाथ है। अब आप जरा सोचो, आप जरा सोचो कि अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर में ऑलरेडी दंगे भड़के हुए थे, ठीक है, साथ साथ में अलवर रियासत पर महात्मा गांधी की हत्या का आरोप भी लगा। ये चारों रियासतें अलग से देश बनाना चाहती थी। इधर पाकिस्तान और भारत सरकार की तरफ से झड़पें चल रही थी। मौका अच्छा था भारतीय देसी रियासती विभाग के अध्यक्ष सरदार पटेल के पास में। सरदार पटेल साहब ने चारों रियासतों को भारत में मिलाकर केंद्र शासित प्रदेश घोषित कर लिया।
और इस तरह से बना मत्स्य संघ। अब समझ में आया आपको? खाली एकीकरण एकीकरण चिल्लाने से कुछ नहीं होता, आपको साइड वाली प्रोफाइल भी पता होनी चाहिए कि किन परिस्थितियों में rajasthan ka Ekikaran हुआ था। यूं तो कहने को लेकर तो एकीकरण में अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर रियासतें मिलाई गई, मत्स्य संघ बनाया गया कन्हैयालाल माणिक्य मुंशी की सिफारिश पर। छोटे छोटे टाबर भी जानते हैं भाई। इस तरह से मत्स्य संघ बना। Rajasthan के एकीकरण का पहला चरण जिसे कहते हैं मत्स्य संघ। और ये मत्स्य संघ बना था। इस मत्स्य संघ के अंदर जो शामिल क्षेत्र किए गए थे वह था अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर। राजधानी बनाई गई थी अलवर, ठीक है, राजधानी बनाई गई थी अलवर। राजप्रमुख बनाए गए थे धौलपुर के महाराजा महाराव महाराव उदय भान सिंह, जो कि धौलपुर के महाराजा थे। उपराज प्रमुख बनाए गए थे करौली के महाराजा वासुदेव गणेशपाल जादौन। प्रधानमंत्री बनाए गए थे इस क्षेत्र के, वो थे शोभा लाल कुमावत। ये तो सबने रट्टा लगा रखा है, शोभा लाल कुमावत। जो समिति गठित की गई थी इन चारों रियासतों को भारत सरकार में मिलाने की, वह थी कन्हैयालाल माणिक्य मुंशी समिति, ठीक है। दिनांक थी 18 मार्च 1948।
इसका जो उद्घाटन हुआ था वह हुआ था लोहागढ़, भरतपुर के अंदर किला है वहां पर, और उद्घाटन करने वाले थे नरहरि विष्णु गाडगिल, एनवी गाडगिल। देखिए, मैंने आपको शायद पहले भी कहा कि अगर राजस्थान का इतिहास बिना रट्टा मारे पढ़ना है, समझना है, तो आपको भारत के इतिहास का नॉलेज होना चाहिए। और अगर भारत का इतिहास बिना रट्टे मारे समझना है तो आपको कहीं ना कहीं विश्व के इतिहास का नॉलेज होना चाहिए, क्योंकि विश्व का ही हिस्सा है भारत। और जब तक आपको विश्व की राजनीति का नहीं पता, आप भारत की राजनीति नहीं जान पाओगे। और जब तक आपको भारत की राजनीति नहीं पता, तब तक आप राजस्थान की राजनीति को नहीं समझ पाओगे, न समझा पाओगे। ठीक है, तो इस तरह से राजस्थान का पहला चरण मत्स्य संघ बना था। और इसकी परिस्थितियां मैंने आपको बताई। ये परिस्थितियां क्या थी? पहला तो यहां पर अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर में दंगे फैले हुए थे। और वो दंगे क्यों फैले हुए थे? हिंदू मोहम्मद अली जिन्ना को कश्मीर चाहिए था और लाखों हिंदू पंडितों को उसने बेघर कर दिया। ठीक है, साथ ही साथ महात्मा गांधी की भी हत्या हुई। महात्मा गांधी की हत्या का कनेक्शन अलवर रियासत के साथ में था। समझ गए? चलें आगे बढ़ते हैं। राजस्थान, हाँ ये आय बाय तो ठीक बात है, एक सौ चौरासी लाख थी आय इसकी, एक सौ चौरासी लाख कभी कभार पूछ लेते हैं, लेकिन आपको साइड बाय साइड बाएं दाएं की नॉलेज होनी चाहिए। ठीक है, चलो अब आगे क्या हुआ। देखिए, उत्तर भारत में जब भयंकर हिंदू मुस्लिम दंगे फैले हुए थे, अब ध्यान से सुनना, अब क्या होता है राजस्थान में दूसरे एकीकरण के चरण में। सही सही बताना दिल से, आपने एकीकरण ढंग से पढ़ा है या नहीं पढ़ा है? देखो, पढ़ाने को लेकर तो लोग एक घंटे में एकीकरण पढ़ा लेते हैं शॉर्ट ट्रिक से वगैरह, पढ़ा क्या लेते हैं, निपटा लेते हैं। और जो निपटाते हैं और जो निपटवाते हैं वो खुद ही एग्जाम में निपट जाते हैं। अब बताओ, आपने पढ़ा और इस पढ़ाई में कितना अंतर नजर आया आपको? सबने पढ़ रखा है एकीकरण। एकीकरण तो सबसे पहला टॉपिक है। लोग पहले डेमो क्लास में एकीकरण से ही शुरुआत करते हैं, लेकिन मेरी आदत है लास्ट वाला टॉपिक है तो लास्ट में ही स्टार्ट करें।
किसी भी चीज का रट्टा नहीं लगाना है, रट्टा लगाने वाला जमाना गया। अब क्या है, क्वेश्चन से ना जो पूछे जाते हैं ना वो ऐसे पूछे जाते हैं, कौन सा कथन सत्य है, कौन सा असत्य है, कथन और कारण की व्याख्या कीजिए। वो जमाना गया जो आप जो प्रैक्टिस कर रहे हो ना क्वेश्चंस की, वो दस साल पुरानी कैसेट्स है। अब यूपीएससी ने, यूपीएससी की तर्ज पर आरपीएससी ने भी अपना पैटर्न बदल दिया है। आप मेरी बात से एग्री करोगे, I am right और रॉन्ग? क्वेश्चंस आज कैसे पूछे जा रहे हैं, कौन सा कथन सत्य है, कौन सा असत्य है। नहीं, तेज सिंह उपराज प्रमुख नहीं थे। तेज सिंह तो भाई साहब उस समय जेल में थे, उपराज प्रमुख कैसे होंगे? सोचिए, महात्मा गांधी की हत्या का आरोप था उनके ऊपर, है ना। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ऐसे कोटेशन वाले सवाल समझने के लिए, और कोटेशन वाले सवाल इसलिए भी पूछे जाते हैं एग्जाम में क्योंकि इसके पीछे वजह यह है कि आजकल पेपर आउट बहुत हो रहे हैं। तो पेपर अगर आउट हो भी जाए तो आपको भी पता है ऐसा क्वेश्चन पैटर्न उसको मिलता है। अब आपसे यह नहीं पूछा जाएगा, उम्मीद ये नहीं पूछा जाएगा कि rajasthan ka Ekikaran में पहले चरण में कौन सी रियासत मिली थी, या फिर ये पूछेंगे मत्स्य संघ कब बना था। भाई दस साल पहले पूछा जाता था। आजकल पूछा जाता है कि rajasthan ka Ekikaran के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है। तो पूछेंगे कि राजस्थान में मत्स्य संघ बनने के पीछे अलवर, भरतपुर, करौली, धौलपुर में सांप्रदायिक दंगे फैले हुए थे, अलवर रियासत पर महात्मा गांधी की हत्या का आरोप था। ऐसे फंसाएंगे कोटेशन, और वहां पे सिट्टी पिट्टी गुम हो जाएगी, मुंह में उंगली डाल के बैठोगे, लाडू लेके आओगे। इसलिए ढंग से पढ़ो, है ना, थोड़ा ढंग वाला। देखो, सस्ता घी बहुत, देसी घी बहुत कम लोगों को हजम होता है। अभी तक क्या है कि जिन्होंने सोना देखा ही नहीं है तो वो तो पीतल को ही सोना समझ बैठे हैं, और जिन्होंने कभी हीरा देखा ही नहीं है वो तो कांच को ही हीरा समझ बैठे हैं। <clears throat> चलो देखिए, जिस समय उत्तर भारत में ये परिस्थितियां चल रही थी ना, उसी परिस्थितियों के अंदर दक्षिण भारत में मैं आपको बताना चाहूं, मैं आपको लिए चलता हूं सिटी पैलेस उदयपुर में। चले हैं city palace Udaipur. City palace Udaipur, Udaipur Raj Bhavan में एक भयंकर जबरदस्त मीटिंग चल रही है साहब, मीटिंग। और उस मीटिंग के अंदर चौदह राजा एकत्रित हैं, चौदह शासक। और उन चौदह शासकों में डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, शाहपुरा, कुशलगढ़, कोटा, टोंक, बूंदी, झालावाड़, इसके अलावा पालनपुर, भोपाल, काठियावाड़, यहां के सारे राजा नवाब इकट्ठा हुए हैं मेवाड़ महाराणा भोपाल सिंह के कहने पर। महाराणा भूपाल सिंह के कहने पर ये सारे राजा इकट्ठे हो रखे हैं। और इसमें आप देख सकते हो पालनपुर, भोपाल और काठियावाड़ भी शामिल है। ठीक है, देखिए आपको मैं बताना चाहूंगा, काठियावाड़ और भोपाल का नवाब, इन दोनों का मूड था पाकिस्तान में मिलने का। ये मोहम्मद अली जिन्ना के साथ में साठगांठ किए हुए थे। ठीक है, और इनको ये दोनों जो नवाब हैं ये डूंगरपुर और बांसवाड़ा के शासकों को भी भड़का रहे थे कि आप भी पाकिस्तान के साथ आ जाओ, पाकिस्तान सरकार आपको अच्छी खासी फैसिलिटी देगी। सोचो कि ये अगर मामला सेट हो गया होता तो भारत का नक्शा कैसा होता, पाकिस्तान का नक्शा कैसा होता। उदयपुर से जब हम खेरवाड़ा से थोड़ा आगे जाते हैं तो सीधा पाकिस्तान बॉर्डर आ जाती है। उस समय डूंगरपुर के महारावल थे लक्ष्मण सिंह जी, डूंगरपुर के महारावल लक्ष्मण सिंह, और बांसवाड़ा के शासक थे उस समय चंद्रवीर साहब, चंद्रवीर सिंह। महाराणा भूपाल सिंह को जब इस बात का पता चला कि यार इनका तो समझ में आता है भोपाल के नवाब और काठियावाड़ के नवाब का कि ये पाकिस्तान में <clears throat> मिलना चाहते हैं, लेकिन इन दोनों का समझ में नहीं आ रहा है, चंद्रवीर सिंह और लक्ष्मण सिंह का। तो महाराणा भूपाल सिंह जी ने सारी रियासतों को कहा कि हम लोग एकत्रित होकर एक डोमिनिक स्टेट बनाते हैं और फिर भारत सरकार के साथ में सम्मिलित होंगे, क्योंकि आप भी जानते हो कि इन प्रजामंडल आंदोलन वालों ने उत्तरदायी शासन की मांग करते करते हम हमें परेशान कर रखा है, और दूसरा जनता भी हमसे काफी जो है वह सही खुश नहीं है। ठीक है, तो इन शासकों को भूपाल सिंह जी ने कहा कि चलो अपन लंच करते हैं, ठीक है, और बाकियों को कहा कि चलो आपके लिए अलग लंच का इंतजाम करते हैं। तो बाकी राजा अलग लंच कर रहे थे और चंद्रवीर सिंह और जो अपने लक्ष्मण सिंह जी हैं इनको लंच करने के लिए अलग बुलाया। और बुलाकर देखो, मेवाड़ रियासत कोई छोटी मोटी रियासत नहीं है, मैं फिर से कह रहा हूं, मेवाड़ हो गई, मारवाड़ हो गई, ये कोई छोटी मोटी रियासत नहीं है, इनके सामने ये छोटी मोटी रियासतें हैं। मारवाड़ के पास में खुद की एयरफोर्स है, इतनी ताकतवर रियासत है। मेवाड़ के पास खुद की आर्मी है और महाराणा भूपाल सिंह को इग्नोर करना इनके बस का रोग नहीं है। तो अंदर बुलाया और बुलाकर दो प्लेटें मंगवाई, एक प्लेट में पेन थी, दूसरी पेन, पेन, पेन जो प्लेट में है वह पिस्टल थी। मतलब साफ था कि साइन करोगे कि गोली खाओगे, ठीक है। तो एक ने तो चुपचाप सिग्नेचर कर दिया लक्ष्मण सिंह जी ने, और दूसरे ने सिग्नेचर करते करते कहा कि मैं एकीकरण पे नहीं अपने डेथ वारंट पर हस्ताक्षर कर रहा हूं। यह तब की घटना है, समझ गए कि क्या हुआ था। तो कभी आपसे पूछा जाए कि राजस्थान में एकीकरण का सबसे पहला प्रयास किसने किया था, तो आप निश्चित तौर पर उत्तर देंगे महाराणा भूपाल सिंह, ठीक है। और भूपाल सिंह जी की वजह से ही इन सारी रियासतों ने दूसरे चरण के दौरान जो है वह भारत के पक्ष में हस्ताक्षर कर लिए थे, ठीक है। अब भूपाल सिंह जी ने दूसरों को तो सिग्नेचर करवा दिए, लेकिन लास्ट मोमेंट में खुद हाथ खड़े कर दिए कि हम शामिल नहीं होंगे। अब भाई साहब ये तो एक तरह से गेम हो गया इनके साथ में। तो दूसरा चरण आप देख सकते हैं, द्वितीय चरण, राजस्थान के एकीकरण का सेकंड फेज, द्वितीय चरण। और सेकंड चरण में आप नोटिस करना, द्वितीय चरण 25 मार्च 1948, जिसका नाम रखा गया पूर्व राजस्थान या हाड़ौती संघ। और यह किसके प्रयासों से हुआ था? महाराणा भूपाल सिंह जी के प्रयासों से हुआ था, ठीक है। इसमें शामिल क्षेत्र में कौन-कौन से शामिल क्षेत्र किए गए? वही डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, शाहपुरा, टोंक, कोटा, बूंदी। कितने हो गए? एक दो तीन चार पांच छह सात नौ है टोटल। कोटा, बूंदी, झालावाड़ नहीं आया ना, झालावाड़। मैं शॉर्ट ट्रिकों से नहीं पढ़ाता। अच्छे जो बड़े लेवल के टीचर और प्रोफेसर है ना, वो शॉर्ट ट्रिक से कभी नहीं पढ़ाते। शॉर्ट ट्रिक सबसे गंदी चीज है। नाम उसका भली शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक है, लेकिन वो शॉर्ट ट्रिक नहीं होती, एग्जैक्टली लॉन्ग ट्रिक होती है। अब इतने सारे साइलेंट वर्ड ने इतनी सारी लंबी ट्रिक, इससे अच्छा तो फैक्ट ही रट्टा मार लो ना। शॉर्ट ट्रिक को रट्टा करोगे उससे अच्छा फैक्ट को ही रट्टा मार लो। और सब सब्जेक्ट में शॉर्ट ट्रिक यदि हुई तो फिर हाल क्या होगा। और एग्जाम से जस्ट पहले हम शॉर्ट ट्रिक भूल जाते हैं। ठीक है, दो तीन मिनट, क्यों सर को कुछ बनाना था। किशनगढ़ हो गई, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और नौ, और एक ठिकाना था कुशलगढ़, यानी टोटल इसमें मिले थे नौ प्लस एक is equal to दस। ये क्या बच रहा है बार बार। ठीक है, राजधानी बनाई गई थी कोटा, राजप्रमुख बनाए गए थे महाराव भीम सिंह जो कि कोटा से थे। उपराजप्रमुख बनाए गए थे जिनका नाम था महाराव बहादुर सिंह। ये बहादुर सिंह जी जो थे वह बूंदी से थे और भीम सिंह जी जो थे वह कोटा से थे। ठीक है, प्रधानमंत्री बनाए गए थे जिनका नाम था गोकुलदास असावा, और इसका जो उद्घाटन किया गया था वह एनवी गाडगिल के द्वारा किया गया था। यह किया गया था कोटा राजमहल में, जिसे ब्रिज भवन कहते हैं, कोटा सिटी पैलेस में।
तो भाई साहब ये परिस्थितियां जब बनी ना, सुनिए मेरी बात, जब परिस्थितियां बनी तो इस परिस्थिति में एक चीज और आपने नोटिस नहीं की, और वो नोटिस इसलिए नहीं की आपने कि देखो इस एकीकरण का सबसे पहला प्रयास किसने किया था, ये किसके प्रयास से हुआ था? महाराणा भूपाल सिंह जी के प्रयासों से हुआ था। राजस्थान में एकीकरण का सबसे पहला प्रयास मेवाड़ महाराणा भूपाल सिंह एकलिंगनाथ के दीवान साहब की तरफ से हुआ था, ठीक है। लेकिन लास्ट मोमेंट में भूपाल सिंह जी ने हाथ पीछे खींच लिए कि मेवाड़ शामिल नहीं होगा, ठीक है। तो इसका राजप्रमुख बनाया गया भीम सिंह को। अब आप जरा सोचो कि यदि भीम सिंह को राजप्रमुख बनाया गया तो इससे बहादुर सिंह जी को गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? हंड्रेड परसेंट आना है, क्योंकि आखिर में बूंदी में से कोटा निकला है भाई साहब, कोटा में से बूंदी थोड़ी निकला है। तो वो कहते ना, ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, रायता फैलाऊंगा, वो वाली बात। तो बहादुर सिंह जी ने तय कर लिया था कि भीम सिंह को उनकी सीट पर रहने नहीं दिया जाएगा किसी भी हालत में। तो वो होता ना, घर में भले कुछ चले ना चले लेकिन होम मिनिस्ट्री होती है ना, उसकी चलती है। मेवाड़ में जितनी भी रानियां आती है वो कहां से आती हैं? मैक्सिमम मैक्सिमम आती है हाड़ा वंश से। तो भूपाल सिंह जी की जो हाड़ी रानी सा थे ना, उनको उकसाया बहादुर सिंह जी ने कि हुकुम को बोल, वो इसके साथ में शामिल नहीं होंगे। मेवाड़ है कोई छोटी मोटी रियासत थोड़ी है, उसके लिए तो अलग से ढोल नगाड़े बजाएंगे भाई साहब, क्योंकि उन्हें पता है कि भूपाल सिंह जी एंट्री मारेंगे तो भीम सिंह एग्जिट होना ही पड़ेगा। सम, समझ गए ना? इसलिए भूपाल सिंह जी ने इनके साथ में मिलना स्वीकार नहीं किया। इसके अलावा एक और पचड़ा फंस गया था, वो पचड़ा मैं आपको बताता हूं। पचड़ा यह था कि जब आप सोचो कि भूपाल सिंह जी ने इस एकीकरण में सबसे पहले प्रयास किया, ठीक है, और एकीकरण में सबसे पहले प्रयास कर किया और लास्ट मोमेंट में हाथ खड़े कर दिए, तो यह बात सरदार पटेल को खटकेगी कि नहीं खटकेगी? खटकेगी, खतरनाक वाली। वो उस जमाने में फोन आते थे वो वाले, वो कान पे एक लगाते थे और दूसरा मुंह पे लगाते थे, वो गोल गोल घुमाने वाले, ट्रिन ट्रिन। पटेल साहब ने सीधा फोन घुमाया सिटी पैलेस उदयपुर और भूपाल सिंह जी को कहा कि मैं सुन रहा हूं कि आप लोगों ने ये क्या समझ रखा है भारत सरकार को, तो भूपाल सिंह जी ने बड़े नरमाई से कहा, हुकुम मेरी बात तो सुनो। तो पटेल साहब ने कहा कि मैं बात नहीं सुनूंगा, आप आ रहे हैं दिल्ली या मैं आऊं उदयपुर। भूपाल सिंह जी ने फिर से नरमाई से कहा कि हुकुम मेरी बात तो सुनो, मुझे कुछ कहना है आपसे। वो देखो, कोई इंसान यदि बात नहीं सुनता ना अगले वाले की, तो वो हमेशा पछताता है और वही सबसे ज्यादा गोड़े रगड़ता है। हर किसी को लगता है कि मैं बहुत कम बोलता हूं और सामने वाला जो है मेरे से ज्यादा बोलता है, लेकिन हकीकत यह है कि व्यक्ति खुद ज्यादा बोलता है लेकिन दूसरे वाले को सोचता है कि वह ज्यादा बोल रहा है। इसलिए सुनना ज्यादा चाहिए, सुनाना कम चाहिए। भूपाल सिंह जी ने फिर से कहा कि हुक्म मेरी बात तो सुनो ना। तो फिर से कहा कि मैं आ जाऊं दिल्ली या फिर आप आ रहे हो उदयपुर। भूपाल सिंह जी ने कहा कि आपको आने की जरूरत नहीं है उदयपुर, मैं आ जाता हूं दिल्ली, फोन रखिए। फटाक से फोन काट दिया और भूपाल सिंह जी का पारा और चढ़ गया जोरदार वाला। अब भूपाल सिंह और सरदार पटेल के बीच में तनातनी हो गई है। अब ये तनातनी कैसे मिटेगी, एक दूसरे को मारने तक की धमकियां, ये सारी तनातनी हम मिटाएंगे अगली क्लास में।